फ्रेंड्स, मेरा नाम राकेश वर्मा और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में जानेंगे राज्य मानवाधिकार आयोग के बारे में। इनसे जुड़े महत्वपूर्ण तथ्यों को जानेंगे जो हमारी मध्य प्रदेश प्रतियोगी परीक्षा की दृष्टि से आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा। तो चलिए जानते हैं। सबसे पहले हम संक्षिप्त में जानेंगे, उसके बाद दोस्तों हम उसका डिटेल जानेंगे। गठन हुआ था मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम 1933 की धारा 21 के तहत। प्रथम गठन हुआ 13 सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे को मध्य प्रदेश में। जो ये मैंने बताया प्रथम गठन, यह मध्य प्रदेश मानवाधिकार आयोग का गठन हुआ था मध्य प्रदेश में 13 सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे को। संरचना जाने, मानवाधिकार राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हाई कोर्ट के सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश या अन्य न्यायाधीश होंगे। अन्य सदस्यों में न्यायिक सदस्य, गैर गैर न्यायिक सदस्य भी और एक सदस्य सीईओ मुख्य कार्यकारी अधिकारी। नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा होती है, पदमुक्ति राष्ट्रपति द्वारा होती है। कार्यकाल होता है इनका, अध्यक्ष एवं सदस्यों का कार्यकाल तीन वर्ष अथवा सत्तर वर्ष की आयु जो भी पहले हो। सेवा शर्तें राज्य सरकार द्वारा निर्धारित होती हैं और इनके प्रमुख कार्य मानवाधिकार हनन के मामलों की जांच करना, किसी जेल अथवा सुधार अथवा सुरक्षा गृहों की आवासीय दशाओं का निरीक्षण और विचाराधीन हनन के मामले में न्यायालय के अनुमोदन से कार्यवाही में भाग लेना। चलिए अब जानते हैं राज्य मानवाधिकार आयोग से जुड़ी बातें। तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की तर्ज पर मध्य प्रदेश शासन द्वारा मध्य प्रदेश मानवाधिकार आयोग का गठन 13 सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे को किया गया, जिसका मुख्यालय भोपाल में है और यह एक स्वायत्त संस्था है। मध्य प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं जो वर्तमान में वह हैं न्यायमूर्ति श्री नरेंद्र कुमार और अन्य सदस्य हैं जो श्री मनोहर ममतानी और श्री सरबजीत सिंह। अब जानते हैं राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन एवं संरचना। तो इस अधिनियम की धारा 21 में राज्यों के लिए राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन का प्रावधान है। ऐसे आयोगों का गठन राज्य सरकार राज्यपाल द्वारा किया जाएगा तथा इसे राज्य मानवाधिकार आयोग के नाम से पुकारा जाएगा। अध्यक्ष अध्यक्ष के लिए वही व्यक्ति पात्र होगा जो किसी उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश रहा हो या वर्तमान न्यायाधीश हो। अन्य सदस्य आयोग में कुल चार सदस्य होते हैं, जिनमें से एक व्यक्ति ऐसा होगा जो उच्च न्यायालय का न्यायाधीश हो या रह चुका हो, और दूसरा ऐसा व्यक्ति होगा जो जिला न्यायाधीश हो या रह चुका हो, तथा दो अन्य सदस्य ऐसे व्यक्ति होंगे जिन्हें मानवाधिकार आयोग से संबंधित विषयों का ज्ञान तथा व्यवहारिक अनुभव है। आयोग के अध्यक्ष एवं अन्य सदस्यों का कार्यकाल तीन साल अथवा सत्तर वर्ष की आयु, दोनों में से जो भी पहले पूर्ण हो तक होता है। मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं अन्य सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल करते हैं, पर पद से उनको पदमुक्त या हटाना केवल राष्ट्रपति कर सकता है। अब जानते हैं राज्य मानवाधिकार आयोग के कार्य। किसी, यदि किसी शासकीय सेवक अथवा निजी व्यक्ति के द्वारा मानव मानवाधिकारों का हनन किया गया है अथवा ऐसा करने के लिए उकसाया गया है अथवा उसने ऐसा हनन रोकने में लापरवाही की है तो ऐसी शिकायत की जांच करेगा। राज्य सरकार को सूचित करके किसी जेल अथवा राज्य सरकार के नियंत्रणाधीन ऐसी संस्था का जहां लोगों को चिकित्सा सुधार एवं सुरक्षा हेतु ठहराया जाता है, वहां के निवासियों की आवासीय दशाओं की निरीक्षण करना, उनके बारे में अपने सुझाव देना। तीसरा, किसी न्यायालय में विचाराधीन मानव अधिकार के हनन के मामले में संबंधित न्यायालय के अनुमोदन से ऐसे मामलों की कार्यवाही में भाग लेना। चौथा, संविधान अथवा किसी अन्य कानून द्वारा मानव अधिकार के संरक्षण के लिए प्रदत्त रक्षा उपायों की समीक्षा करना अथवा उनके कार्यान्वयन के संबंध में सुझाव देना। आतंकवाद से संबंधित सारे क्रियाकलापों की समीक्षा करना जो मानव अधिकारों का उपयोग करने में बाधा डालते हैं तथा उनके निवारण के लिए उपाय सुझाना। मानवाधिकारों से संबंधित अनुसंधान कार्य को अपने हाथ में लेना एवं उसे बढ़ावा देना। समाज के विभिन्न वर्गों में मानव अधिकार संबंधी शिक्षा का प्रचार प्रसार करना तथा प्रकाशनों में संचार माध्यमों एवं संगोष्ठियों और अन्य उपबंध उपलब्ध साधनों द्वारा मानव अधिकारों और अन्य उपलब्ध साधनों द्वारा मानव अधिकार संबंधी रक्षा उपायों के प्रति समाज को जागरूक करना। मानव अधिकारों के क्षेत्र में क्रियाशील गैर कानूनी संगठनों तथा संस्थाओं के प्रयासों को प्रोत्साहन देना। मानवाधिकारों की समुन्नति के लिए आवश्यक समझे गए अन्य कार्य करना। संयुक्त राष्ट्र संगठन तथा केंद्र सरकार द्वारा मानवाधिकार के लिए की गई घोषणाओं के अवलोकन अवलोकन में प्रयासरत रहना।
किन शिकायतों पर कार्यवाही आयोग द्वारा नहीं की जाती है, ये जान लेते हैं। पहला, ऐसी घटना में जिनकी शिकायतें उनकी घटित होने के एक साल बाद की गई हों। दूसरा, ऐसे प्रकरण जो किसी भी न्यायालय में अथवा किसी आयोग के समक्ष विचाराधीन हो। तीसरा, ऐसी शिकायतें हैं जो पूरी तरह सक्षम न समक्ष में न आती हों, जिसमें ओछापन दिखता हो या जो आयोग के विचार क्षेत्र के बाहर के मामलों से संबंधित हों। शिकायत भेजने की प्रक्रिया, तो पीड़ित व्यक्ति द्वारा स्वयं अथवा पीड़ित व्यक्ति के किसी पीड़ित व्यक्ति की ओर से किसी अन्य व्यक्ति के द्वारा आयोग के पते पर प्रार्थना पत्र देकर निःशुल्क शिकायत कराई जा सकती है। तो दोस्तों, ये थे राज्य मानवाधिकार आयोग से जुड़े महत्वपूर्ण तथ्य। आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.